इस डिट्रोयर में हम लोग प्रोपोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर् तो पहले यहां पर पहले वाला जो आप्संस है स्मूद इसमें अफलाई कहते हैं यहां इसको पहले एडिट मूड में लाना है next किसी भी एक भार्टेक्स को स्लेट करना है next यहां से smooth जो है उसे स्वुड करना है। अब इस तरह से स्ट्रोल करना है। अब इस तरह से स्ट्रोल करऊखे। नेइस्टी करना है ओप सम दमुड में नेग Thousandhen 5- libraries टूंपे य। समध मुडे daylight यहाँ पर यिस टैप फ्रेस करते हैं यहां से object से root, अगर root करते हैं, next यहां से inverse square, यहां फिर tap प्रेस करते हैं, next इस pin पो रहते हैं, tap, next, हम लोग surf, इसे press करते हैं, next tap, linear, tap प्रेस करते हैं, next इसका, अब इसे scroll करोगे, तो इस तरह से इसकी जो area है, वो बढ़ता जाएगा, next, अब खूत experiment करोगे, यहां से random, तो अभी इसकी जो difference है, जो proportional editing की जो सारे options है, smooth, जब आप smooth click करेंगे, तो यह वाला save create होगा, जब आप sphere create, sphere click करेंगे, तो यह वाला save होगा, next, अगर root phrase करते हैं, तो यह, next अगर inverse square, next, अगर inverse square, create करते हैं, तो यह हुगा, next, अगर serve करते हैं, linear करते हैं, constant and random, serve, linear, constant and random, तो इस तरह से proportional editing काम करता है, same, blender 2.799 भी same है, यहां पर proportional editing, आप वो प्रेस करते हैं, पहले एक object insert करते हैं, next, यहां से solid, next, यह तो भी काम करेगा, यहां पर एक important बत यह है, यह तो भी काम करेगा, जोब आपकी subdivide होगा, next, tap, vertex select mode, control tap, vertex select mode, यहां से किसी भी एक vertex को select करना है, next, o press करना है, वो प्रेस करने से, यहां पर यह options on हो जाएगी, यहां से, यह है, professionals editing, इस options, same, smooth, spare, root, इस तरह से, यहां पर भी same, medium mouse scroll करना है, तो यहां पर अगर यह options random create करते हैं, तो इस तरह से, randomness आ जाएगी, तो यह है, यहां पर, professionals editing के लिए, and 2.92 में, इस options है, professionals editing के लिए, लेकिन, इसकी जो shortcut है, वो same है,